हलो एवरीवन वेल्कम टू लर्नर भी आइम शिवानी चौहान इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास 10 इंग्लिश की जो आपकी पुक है उसका चप्टर 5 फुट प्रिंट्स विदाउट फीट तो बिना पैरो के जो पैरो के निशान है वो कैसे है तो क्या कोई इंसान invisible का मतलब होता है कि जो दिखेना क्या कोई इंसार invisible हो सकता है ये साइंटिस्ट की स्टोरी है जिसने खुदको invisible करे लिया था और क्या उसने अपनी जो discovery थी अपनी खोश थी उसका use किया अच्छे से या फिर उसका misuse किया ये इस में हम देखेंगे दो boys जो है started and surprise तो मतलब एक तरह से startled हो गए वो जिसे कि होता है न भौचक्का सा हो जाना तो वो काफी जादा surprise हो गए जब उनोंने देखा कि mud मतलब मिट्टी के जो imprints है एक तरह से print से बने हुए थे जमीन पर मिट्टी के जिसे नंगे पाओं में कोई चल रहा हो मगर वहाँ पर कोई भी पैर नहीं थे मतलब पैरों के निशान तो दिख रहे थे बट कोई भी पैर नहीं दिख रहे थे what a barefooted, barefooted का मतलब होता है जिस पैर में चपले वगरा ना हो नंगे पाओं चो होते हैं नंगे पाओं को इंसान चल रहा था और वो steps जो है men doing on the steps of a house in a middle of London and where was the man तो मतलब लंडन के बीचो बीचे कौन इंसान है जिसके मतलब पाओं के निशान हमें दिख रहे है मकर पाओं नहीं दिख रहे है और ऐसा इंसान यहां पर कर क्या रहा है as they gazed as तो मतलब उन्होंने जितना और आगे देखा as they gazed a remarkable sight meant their eyes a fresh footmark appeared from nowhere और तो उन्होंने gazed का मतलब उन्होंने दिखना है फिर आखे कोल के देखना तो उनको दिखा कि foot prints तो है पैरों के निशान है बट फिर से पैर नहीं है नए ने पैरों के निशान बनते जा रहे हैं बट पैर कहीं भी नहीं देख रहे है कोई इंसान नहीं देख रहा further जो foot prints से followed further foot prints followed one after another descending the steps and progressing round the street the boys followed fascinated until the muddy imprints became fainter and fainter and at last disappeared altogether फिर वही बच्चों ने क्या कर रहा उन foot prints को follow करना शुरू कर दिया follow करते रहे फिर वो जो foot prints ते वो faint होते काई faint का मतलब है हलके धुंदले होते का और फिर at last वो कहीं भी नहीं दिख रहे थे explanation जो थी is mystery की वो काफी simple थी यह थी जिसने boys को bewilder कर दिया bewilder का मतलब होता है puzzle कर दिया मतलब confuse कर दिया यह कौन था जिसके foot prints थे यह था एक scientist who had just discovered उसने अभी अभी discover किया था कि किस तरीके से human body को transparent बनाया जा सकता है transparent जैसे कि यह glass होता है है ना glass के आप आर पार देख सकते है ऐसा लगता है जिससे कि कुछ भी ना हो बट वो solid होता है तो इसी तरीके से जो griffin था यह griffin scientist का नाम था had carried out experiment after experiment इसने कावी सर experiment किये यह प्रूफ करने के लिए कि क्यो human body है ना उसको invisible बनाया जा सकता है finally he swallowed certain rare drugs तो उसने क्या किया कुछ drugs होते है उनको swallow कर लिया निगल लिया and his body become as transparent as sheet of glass though it remained as solid glass तो मतलब वो transparent हो गई हमें दिख नहीं पाएगी but वो ऐसी होगी कि हम उसे पकड़ सकते है चुएंगे तो हमें फील हो जाएगा कि हाँ यहां पर कुछ है but कुछ दिखेगा नहीं तो brilliant scientist though he was काफी brilliant था काफी होशियार scientist था Griffin was rather a lawless person but वो person lawless था कानून को नहीं मानता था his landlord जो था उसका मकान मालिक उसको बिल्कुल नापसंद करता था और tried to eject him मतलब उसको Griffin को घर से बहां डिकालना चाहता था तो revenge में मतलब बदला लेने के लिए Griffin ने क्या किया उसके घर में आग लगा दी to get away without being seen he had to remove his clothes अब कोई उसे देखे ना इसके लिए उसको अपने कपड़े उतारने पड़े क्योंकि एक ऐसा इंसान तो नहीं दिख रहा है पैसे भी नहीं थे और वो invisible था किसी को दिखता भी नहीं था until he happened to step in some mud और फिर उसके पैर जो है किसी मिट्टी पर पढ़ गए and left footprints as he walked और मिट्टी पर पढ़ गए तो footprints जो है उसके दिख रहे थे जब वो चल रहा था तो उसने जो वो बच्चे उसको तो उसने काफी घराब समय लंडन में बिना कपडों के घूमने के लिए चुल लिया था क्योंकि ये मिड विंटर था सरदियो का मौसम था बहुत ही बिटरली कोल्ड बहुत ही भयंकर ठटफाँ पढ़ रही थी he could not do without clothes और वो बिना clothes के तो काम उसका नहीं चल सकता था instead of walking about the street he decided to slip into a big London store for warmth अब उसको लगा कि कहा सड़कों पर भढ़कता रहेगा तो एक कोई बड़ा सा store था उसमें वो चला गया closing time, closing time आ गया as soon as जैसे ही door बंद हुए Griffin जो है वो खुद को मतलब कपड़े उसने अराम से वो पहन लिये और वो खानावाना भी उसने खा लिया without regard to expense मतलब कोई पैसे भी नहीं लगते क्योंकि अपिस्टोर में कोई था नहीं तो उस स्टोर में से उसने कपड़े भी पहन लिये खाना वगरा भी खा लिया उसने काफी सारे boxes खोले and wrappers and fitted himself out with warm clothes तो रैपर वगरा हटा के सब कुछ उसने गर्म कपने पहन लिये soon with shoes अब उसके पास shoes थे over मतलब coat था और head थी he become a fully dressed and invisible मतलब fully dressed हो गया और visible मतलब कि कोई person है यह दिखने अब लगा था in kitchen of the restaurant अब restaurant की kitchen में he found उसको meat मिल गया और coffee मिल गया coffee मिल गई and he followed up the meal with sweet and wine taken from the grocery store when grocery store से वो wine ले आया sweets लेया खूब अच्छा सा उसने अपना खाना पिना कर लिया finally he settled down to sleep on a pile of quilts तो quilts होती है न जो आप समझ लीजे कि जैसे रजाई रजाई में रजाई की उसमें वो अराम से सो गया if only griffin है अब सब को सही हो जाता अगर जो griffin है वो सही टाइम पर उठ जाता but अब जब वो तब उसके नीन खुली जब जब असिस्टेंट थे न स्टोर के वो सारे के सारे आ गए अब उन्होंने देखा कि ये सब क्या हुआ है ये भाग रहा है ना एक इंसान जिसके सिफ कपड़े दिख रहे हैं इंसान नहीं दिख रहा तो इस लोग इसके बीचे भाग रहे हैं तो वो तब ही बच पाया जब उसने अपने सारे के सारे कपड़े जो है फिर से उतार के फेक दिये तो newly found clothes जो उसको मिले थे उसने फिर से उतार के फेक दिये once more वो invisible हो गया बट naked, नंगा हो गया उसके बास कपड़े नहीं थे और टाइम क्या था जनवरी का टाइम था बहुत ही ठंड का फिर this time he decided to try the stock of theoretical company in the hope of finding not only clothes but also something that would hide the empty space above his shoulders तो फिर अब उसने यह सोचा कि वो किसी theatrical company मतलब जो जहां पर होते हैं जहां पर और जहां पर सारे कपड़े होते हैं तो इस तरीके की वो थेटर में गया तुकी ताकि उसके कपड़े तो वो पहन ले था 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 बर उसकी body तो transparent थी body तो दिखती नहीं थी तो उसके अपने सर के उपर भी रखने के लिए उसे कुछ मिल जाएगा इस उमीद से वो ऐसे में गया तो वो काफी ज़्यादा शिवर कर रहा था शिवरिंग मतलब काप रहा था ठंकी वाज़े से तो जूरी लेन में वो गया जहां पर काफी ज़्यादा थेटर्स होते थे तो उसको सही शॉप मिल गई तो उसने मतलब पूरे अपने नोस भी लगा ली पूरा फेस सा उसने अपना बना करके लगा लिया तो निकलने के लिए बिना किस कोई उसे देखे उसने बहुत ही खराब तरीके से विदाउट केरिंग का मतलब होता है बिना केर के उसने शॉप कीपर पीछे से आफ्टर विच उसने क्या करा उसकी मनी भी चुराली पैसे चुराली और वहां से भाग गया इगर तो गेट अवे फ्रॉम दे क्राउड़े लंडन ही टुक ट्रेंट टू दा विलेज ओफ इपिंग वियर ही बुक टू रूम्स अड़ लोकेल इन तो वही लंडन में परिशान होना था पीड़ बहुत जादा होती थी छुपना मुपना मुश्किर हो जाता था तो उसने सोचा कि एक विलेज ओफ इपिंग गाउं में चला जाया है फिर वहां पर उसने जाकर के इन होटल टाइप के होते हैं धर मिशाला टाइप से उसमें अपियरेंसी अजीब सा दिख रहा था और सारे के सारे लोग आसपास के टंग्स वेगिं का मतलब है लोग गॉसिपिंग करना लोगों ने शुरू कर दिया इधर की बाते बहराना शुरू कर दिया मिसस हॉल दे लेंडलोड जिसके वहां रह रह रहा था उसकी वाइफ का न और केह दिया ग्रिफिन ने माई रीजन फॉर कमिंग टॉ इपिंग इस डिजायर फॉर सॉल्टिटूड मेरा मैं इपिंग इसली आया हूं ताकि मैं अला सॉल्टिटूड सॉल्टिटूड का मतलब है अराम से शांती से में यहां पर रह सकूं आई दो नोट विश तो बी बिसाइड एन एक्सिडेंट हैड अफेक्टेड माई फेस तो मेरे को बिल्कुल भी मन नहीं है कि कोई मुझे डिस्टॉब करे और यह जो मेरा फेस है यह एक्सिडेंट की वज़े से आसा हो गया है सटिस्फाइड विद हर गेस्ट वाजन इसेंट्रिक साइंटेस्ट फिर अबिट्स इग्नोर करना शुरू कर दिया और इरिटेबल टेमपर मतलब गुस्यल जो आदत थी ना उसकी उसको भी इग्नोर करना उन्होंने शुरू कर दिया बटी स्टोल न्दा मनी जो इन यह एपिंग जो थे ग्रिफिन जो साइंटिस्त है यह बहुत दिनों तक जो इ लेंडलोड पैसा उन से मांगने लगे थे तो कहने लगा कि एक उनका चेक मतलब मेरे पास चैक आने वाला है जैसे ही मेरा चैक आ जाये का तब ही मैं तुम्हें पैसे दे दूगा इसके बाद ही एक अजीब सा एपिसोड हुआ मतलब पहले तो इसने मना कर दिया ग्रिफिन न अपने लेंडलोड को कि में पास एक भी पैसा नहीं है जैसे ही पैसा आएगा मेरे पास चैक आने वाला है मेरे पास और मैं तुम्हें पैसे दे दूगा इस एपिसोड के होने के बाद क्यूडियस मतलब इस अजीब सी चीज हुई क्या हुआ very early in the morning a clergyman मतलब सुबह सुबह clergyman चो चर्च में लोग होते हैं और उतकी वाइफ जो है awakened by noises in the study उनके study room जहाँ पर सारी किताबे और समान वगरे रखे लेता था तो वहाँ पर अजीब सी आवाजे हाई तो clergyman उनकी वाइफ इसकी वजह से जग गई creeping downstairs they heard the chink of money being taken from the clergyman's decks तो मतलब उनो ने एक आवाज सुनी कि chink high pitched ringing sound चिंग का मतलब होता है काफी तेसी आवाज सुनी पैसे के निकालने कि उनकी decks में से clergyman ने उनकी वाइफ ने without making any noise and with a poker grasped firmly in his hand the clergyman flunked open the door तो poker मतलब एक होता है और उजार टाइप का वो गए बिना किसी आवाज करे तिरी दिरे गए और एक हाथ में और उजार टाइप का था और बोलने लगे कि surrender कर तो surrender कर तो कि मतलब अपना जो भी तुम कर रहे हो वो छोड़ दो then to his amazement he realized that the room appear to be empty फिर उन्होंने देखा कि रूम में तो कोई भी निया रूम तो खा लिये he and his wife जो है उन्होंने डेस्के अंदर देखा curtains के पीछे देखा चमनी पर भी देखा बट कोई भी वहां पर नहीं था येट जो डेक्स थी वो ओपन थी और हाउस कीपिंग की जो मनी थी घर के कामकाच के रहे जो पैसा रखा गया था वो गायब हो चुका था extraordinary affair बहुत ही अजीब सी चीज थी clergyman kept saying for the rest of the day पूरे दिन clergyman यही कहते रहे कि ये सब हुआ क्या कैसे हुआ कुछ समझतो आया नहीं but it was not as extraordinary as the behavior of Mrs. Hall's furniture a little later that morning उस morning के ही थोड़े से मतलब इस जभी incident हो गया clergyman के साथ उसके बाद अकली सुभे मतलब उसी सुभे थोड़ी देर बाद एक बहुत ही अजीब सा incident जो है वो landlord lady के साथ भी हुआ and सब लोग इससे भी काफे सब्सक्राइज हो गए क्या हुआ कि landlord की wife जो थी ना वो very early and was surprised to see scientist door wide open की scientist जो है उसका कमरे का दर्वाजा बिलकुल खुला पड़ा है usually वो बंद रहता है और लॉक रहता है तो वो furious हो गए मतलब and he was furious if anyone entered his room की उन्हें लगा कि कहीं कोई और तो उनके scientist के कमरे में नहीं है opportunity तो उनको लगा कि ये तो बहुत अच्छी opportunity है और देखा जाए कि क्या scientist के room में चल रहा है peeped around the door, peeped मतलब जहांक करके देखा और देखा कि वहाँ पर कोई भी नहीं है तो सोचा investigation हो जाए bed clothes जो थे मतलब जो बिस्तर था वो ठंडा था, इसका मतलब scientist जो है वो काफी time से यहां पर नहीं था अजीब सी बात ये थी जो कपड़े वो पहनता है, badges जो लगाता है वो सारे के सारे room में ऐसे ही बड़े हुए थे all of sudden जो Mrs. Hall थी उन्होंने एक sniff close to the ear, मतलब कुछ अजीब सी जैसे कुछ अवास सुनी a moment later उसके बाद जो hat थी ना वो bed port से उपर उठी और एक तरह से उनके face पर आकर के लग गई then bedroom chair become alive, bedroom की जो chair थी वो भी ऐसा लगा जैसे हिलने लगी springing into the air, it charged straight at her, legs foremost as she and her husband turned away in the terror, the extraordinary chair pushed them both out of the room and then appear to slam and lock the door after them, फिर वो chair उनके मूँ तक पहुच गई और आगया आगया बड़ी बड़ी और फिर एकदम सुन का रूम से बहा निकाल दिया और दोर बंद हो गया Mrs. Hall almost fell down the stairs in the hysterics, तो मतलब Mrs. Hall जो थी है वो ऐसा लग रहा था जैसे की बिलकुल जो है इतनी जो प्रॉब्ब्म सी जो पूरा movement तेखा है इसके वज़े से वो उससे नीचे ही गर जाएंगी अपने स्टेर से, तो hysterics का मतलब होता है widely emotional reaction मतलब अजीब से reaction की वज़े से वो नीचे ही गर जाएंगी She was convinced that room was haunted by spirits and that the stranger had somehow caused these to enter into her furniture तो उनको लगा कि ये जो stranger है इसके वज़े से उनके जो है furniture में भूत आ गया है My poor mother used to sit in the chair, she moaned to think it should rise up against me now तो मतलब जो मेरी चिमा इस पे बैठा करती थी और ये चेरब मेरे पे ही आके एक तरह से मुझे ही इसने मार दिया है Feeling among the neighbors was that the trouble was caused by witchcraft तो neighbors को लगा ही witchcraft, कोई जादूगर टाइपस वाली चीज है वो सब ये कर की जा रही है किसी जादूगर के द्वारा या और किसी जादू के द्वारा But witchcraft or not, when the news of the Bulgari at the clergyman's house became known Bulgari मतलब जो चोरी हुई है The strange scientist was strongly suspected of having had a hand in it तो ये सब witchcraft, इतनी अजीर जीसी event हो रही थी पहले इस कुरसी ने मार दिया, फिर clergyman के घट चोरी हो गई तो इस सबसे लगा कि यारी जो एक अलज़ी सा scientist आया है कहीं इसने तो ये सब कुछ नहीं किया है Suspicion, मतलब शक बढ़ता गया कि इतना बढ़ गया कि when he suddenly produced some ready cash तो एकदम से cash भी पे कर दिया, red भी पे कर दिया तो पहले तो था नहीं, फिर एकदम से कहां से आ गया तो suspicion काफी सादा पढ़ने लगा उसके खिलाफ जबकि पहले उसने एडमिट कर ले था, उसके पास कोई पैसा नहीं है फिर खहां से पैसा आ गया और कला जी मैंनके वहाँ पे चोरी भी हुई है तो ये सब हो क्या रहा है तो विलेज की कॉंस्टिबल को secretly बुलाया गया तो कॉंस्टिबल को भी बुलाया गया और उसके वेट किये बिना ही मिस्स हॉल जो है साइंटिस के बास चली गई अब पहले उने देखा था की बेडरूम में कोई नहीं था दर्वाजा बंद हो गया था पत्टिबल से साइंटिस कहीं से अगया बेडरूम में यह कैसे हो गया है इच्छ रवमन में तो तो उसने बोला की तुमने मेरी चेयर के साथ क्या किया और तुम कहां से मतलब एक बंद कमरे में तुम आ गयい जहां से कमरा बं था तुम किस तरीके से उस कमरे में पहुंच गई ये सारे के सारे जो जवाब हैं तुम्हें मुझे देने पड़ेंगे scientist जो है quick tempered था उसको गुस्सा आ गया now he became furious अब उसे बहुत ही जादा मतलब चड़सी लग गई you don't understand तुम्हें कै समझ भी नहीं आ रहा है कि मैं कौन हूँ वो चिलाने लगा very well ठीक है तुम्हें समझ नहीं आ रहा है तो मैं तुम्हें दिखाता हूँ मैं कौन हूँ suddenly उसने अपने जो bandages हैं viscous, spectacles और अपनी नाक भी उसने सारी फेक दी it took him, एक मिनट उसे लगा ये करने में, लोग काफी ज़्यादा डर गए, in the bar found themselves staring at a headless man और फिर आसपस काफी लोग के खिटा हो गए थे, तो देखा कि भई एक headless man बिना सिर का आतमी मतलब किस तरीके से था वहाँ पर तो काफी ज़्यादा सब डर गए थे, Mr. Jeffers Constable अब आ चुका था, और वो भी surprise हो गए थे कि एक बिना सरवाले आतमी को वह कैसे arrest करें, Jeffers was, but headless man तो था, but Jeffers जो था, Jeffers कौन था, Constable था, Jeffers को अपनी duty करने से रोक पाना काफी मुश्किल था, अगर magistrate warrant को order कर देता है ना, कि person को arrest करना है, तो person को arrest करना ही है, चाहे वो head हो, उस person के, मतलब उसके body पर सर हो या ना हो, but वो arrest तो होगा ही, there followed a remarkable scene, फिर एक बहुत ही अजीब सा scene हुआ, पुलिस मेंने ट्राइ किया, कि वो आदमी को पकड़ पाए, जो आदमी और जादा से जादा invisible होता जा रहा था, उसने अपने सारे कपड़े दर दर फैक दिये, finally उसने देखा कि shirt जो हो हवा में उड़ रही है, constable को मतलब बड़ी दिक्कत हुई, struggle कर रहा था, कि ऐसे इंसान को कैसे पकड़े, जो दिखता ही नहीं है, दिखी नहीं रहा है, लोगों ने try किया help करने क बड़ हर किसी को बहुत सदा प्रॉब्लम हुई क्योंकि कहीं से भी आकर कहीं से लपार पड़ रहा है, कहीं से उनके कोई लात मार रहा है, कोई बड़ समझ जी नहीं रहा है कि हाथ पैर जो पटके जारे किसी के चाटता थो कि इसी के गूसा है, सब आ कहां से रहा है, in the end, Jeffers was knocked unconscious, Jeffers जो था फिर वो पिहोश हो गया, और last attempt उसने try किया कि वो पकड़ पाए unseen scientist को, बट वो successful नहीं रहा, there were nervous, excited cries of hold him, hold him, एकदम से लोग चिला रहे थे, पकड़ो उसे, पकड़ो, but easy कहना था, बट करना बहुत इसको मुश्किल था, क्योंकि भई वो दिखी नहीं रह जो देखी नहीं रहा, इसको कैसे पकड़ा जाए, ग्रिफिन हैट शेकन हिमसेल्फ री, ग्रिफिन ने खुद को सबसे छुड़वा लिया था, and no one knew where the, where to lay hands on him, सबसे मतलब छुड़वा लिया, उसने और किसी को समझी नहीं आया था कि पर इस इंसान को पकड़े तो कैसे पकड़े जो देखी नहीं रहा, वो कैसे पकड़ा जाएगा, तो यही थी हमारी इसकी स्टोरी, कैसा लगा वीडियो, ज़रूर बताएगे, और आप देख रहे हैं इसको किस पे, लर्नवी पर ये आद रखिए, ठीक है, क्योंकि कहीं बार कुछ लोग कुछ अजी भरकते क करते हैं, कई और चानल स्पिटाल देते हैं, तो अगर आपको ऐसा कुछ मिले, लर्नवी के अलावा, तो आप ज़रूर बताएगा, और वहां मत देखिए, कमेंट भी कर दीजएगा, तो इसलिए, थैंक यू सो मच पर वाचिंग और इसको शेयर भी करेएगा अपने फेंस के साथ, थैंक यू